हेलो एवरिवन, रीटू इजी रेसिपी में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे ब्रेड पिज़ा, इसको बनाना बहुत ही आसान है आप इस ब्रेड पिज़ा को बनागर अपने बच्चों के टिफिन में दे सकते हो ब्रेड पिज़ा बच्चों को बहुत पसंद आएगा तो चलिए ब्रेड पिज़ा बनाना शुरू करते हैं ब्रेड पिज़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बॉइल कॉन लिया है लंबा स्लाइस में कटा हुआ, ओनियन लिया है टमाटर को भी मैंने काट लिया है और इसका बीज निकाल दिया है कैपसिकम मैंने काट के लिया है और यहां मैंने यह मौजरिला चीज लिया है आप चाहें तो आमुल का प्रोसेस चीज भी ले सकते हो यह मैंने पिज़ा सॉस लिया है यह चिली फलेक्स है और ये मैंने पिज़ा और्गेनो मसाला लिया है इसमें और्गेनो हर और काली मिर्च और नमक पहले से है तो मैं इसमें ये काली मिर्च नमक और और्गेनो नहीं डालूंगी अगर आपके पास केवल और्गेनो है तो आप काली मिर्च और नमक डाल सकते है यह मैंने ब्रेट की स्लाइस ली है ब्रेट पिज़ा बनाने के लिए मैंने यहां वाइट ब्रेट ली है आप ब्राउन ब्रेट भी ले सकते हो अब मैं ब्रेट पर पिज़ा सॉस लगाऊंगी पिज़ा सॉस को मैं ब्रेड पर अच्छे से एवर्ली स्प्रेड कर दूँगी अब मैं इसके उपर कैपसिकम रखूँगी अब मैं इसमें ओनियन के स्लाइसेस रखूँगी इसके बाद मैं इसपे कौन डालूँगी इसके बाद मैं टमाटर रखूँगी इसके बाद अब मैं ब्रेड के ऊपर मौजलेला चीज डालूँगी इसके बाद मैं मिक्स औरगेनों मसाला डालूँगी और लास्ट में मैं चिली फ्लेक्स डालूँगी ब्रेड पिज़ा को आप तबे पर या पैन पर किसी पे भी बना सकते हैं मैं ब्रेड पिज़ा को पैन में बनाऊंगी ब्रेड पिज़ा को आप चाहें तबे पर बनाएं या पैन पर बनाएं आप इस बात का ध्यान रखें कि उसको अच्छे से ठक दें जिससे कि उसकी स्टीम ना निकलें अब मैं पैन में बटर डालूंगी और चारो तरफ अच्छे से फैला दूंगी अब मैं इसमें अपनी ब्रेड रखूंगी और यह ढ champ रख अपन से साथ मिनट के लिए अब मैं इसको ढक दूंगी और गैस को एकदम स्लोग कर दूंगी एकदम कम कर देंगे जस वा पांज साथ मिनट में हमा真的 हो जाएगा ब्रेड पिजा बन जायेगा हमारा ब्रेड पिज़ा बनकर तयार है अब हम इसको निकालेंगे अब हम इसको काटेंगे आप देख सकते हैं कि हमारा ब्रेड पिज़ा कितना अच्छा बनकर तयार हुआ है देखते ही मुँ में पानी आ जाएगा अब हम इसको सर्फ करेंगे हमारा ब्रेड पिज़ा बनकर तयार है यह बहुत ही टेश्टी और यम्मी बना है यह बहुत जल्दी बन जाता है बच्चे इस ब्रेड पिज़ा को तो बहुत पसंद करते हैं आप इस ब्रेड पिज़ा को अपने बच्चों के लिए बनाईए और खाईए आपका ब्रेड पिज़ा कैसा बना है मुझे comment box में comment करके जरूर बताइए अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन भी दवाईए थैंक यू